प्रदेश व्यापी आवान पर सामाने चिकित सालय के बाहर नर्सेज करमियों का धरना पंद्रवे दिन भी जारी रहा आज नर्सेज करमचारियों ने अपनी ग्यारवे सुत्रिये मांगों को लेकर अस्पताल में दो घंडे तक कारे बहिशकार कर अस्पताल परीसर में खड़े होकर नारे बाजी करते हुए प्रदर्शन किया कल से ब्लॉक स्थर पर कारे बहिशकार होगा प्रदर्शन के दोरान अधिकारी संगटन से जुड़े प्रदाधिकारी कारे करता सहित अनेक नर्सिंग कर्मी मौझूद रहे नर्सिंग अध्यक्ष राजपाल यादव ने बताया कि धरने से पहले दिन करमचारियों के द्वारा जिला कलेक्टर को अपनी ग्यारा सूत्रिये मांगो को लेकर मुख्य मंत्री के नाम ग्यापन सौपा गया जिसके बाद हनुमान चालिसा के पार्ट से लेकर मंत्री जूली शहर विधायक संजर शर्मा को अपनी ग्यारा सुत्रिये जायज मांगो को लेकर ग्यापन दिया गया बहरोड विधायक को भी ग्यापन सौपा उन्होंने बताये कि नर्सिंग करमचारियों की मांग है कि वेतन विसंगती केडर रिव्यू निदेशाले स्थापना नर्सिंग सुडेंट का स्थाई फंड बढ़ाय जाने और स्टाफ की पदोनती की मांग को लेकर प्रदेश व्यापी आवान पर कारेकर धर्ना प्रदर्शन लगातार जारी है नर्सिंग अध्यक्ष राजपाल यादव ने कहा कि सरकार का अडियल रवया है सरकार मांगो पर ध्यान नहीं दे रही है सरकार ने मांगे नहीं मानी तो 23 अगस्त को जैपुर में सभी नर्सिस करमियों द्वारा महारेली का आयोजन किया जाएगा राजस्तान संयुक नर्सेज संगर समिती अलवर की दौरा प्रदेश वापी आववान पर आज अलवर जिले के अंदर आठ से दस वजे तक दो घंटे का कारिय बैसकार रखा गया है और नर्सेज जो एक सेवा के प्रोफेशन के रूप में जानी जाती है नर्सेज ने हमेशा चाहे कोरोना काल देख लीजिए आप कईजिसी भी काल में देख लीजिए भरीजियों की सिवा पे दिन रात एक करके डटी रही है लेकिन एक ऐसे समवर को भी आंदोलन के लिए मजबूर होना पड़ रहा है बड़ा सोचनी विशय है हम लगातार गां नर्सेज को करना पड़रा है और यह एक चेतावनी है सरकार को कि नर्सेज को हलके में नहीं लें क्योंकि emergency services के अंदर आती हैं और जो मानोपीडा में लगी रहती हैं उन नर्सेज की धेरिये के परिक्षा नहीं लें इसके पस्चात गलोकवार करमे अंदोलन होगा दो घंटे का कारिय बैसकार होगा उसके बाद पूरे राजस्तान के अंदर दो घंटे का सभी संस्तानों का लेकिन ऐसे संवर्क को अड़ताल की जरूत पड़नी पड़ रही है तो मैं परता हूँ किससे सोचनी बात नहीं हो सकती इसलिए राज सरकार को सब्वेदन सीवता करने लेते हुए हमारी वांगों पर सतारात कुछी विचार करना चाहिए